आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है मेरे YouTube channel Tadka_travels पे। आज हम बनाने जा रहे हैं कच्चे केले के कोफ्ते, जो कि बहुत ही टेस्टी बनते हैं। इसके लिए हम स्टार्ट करते हैं। इसके लिए हमें चाहिए तीन टमाटर, दो प्याज, कुछ हरी मिर्चें और अदरक। इन सभी को आप फाइनली चॉप्ड कर सकते हैं या ग्राइंड भी कर सकते हैं। अभी तक अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दें। कच्चे केले को हमने पीसेस में काट के हल्दी मिर्ची डाल के नमक डाल के हमने इसे बॉईल करने को छोड़ दिया है। तीन से चार सीटी तक हम इसे बॉइल्ड होने देंगे। सीटी लगने के बाद हम केयरफुली इसे निकाल लेंगे और चेक करेंगे कि हमारे जो कच्चे केले हैं वो ढंग से पके हैं या नहीं। इसके बाद हम ऐसे सारे छिलके निकाल लेंगे और हम इसे अच्छे से ग्राइंड कर लेंगे या मैश कर लेंगे। जिन्होंने अभी तक ये रेसिपी ट्राई नहीं किया है, मैं ज़रूर सजेस्ट करूँगी आप एक बार ट्राई करिए, बहुत ही टेस्टी बनते हैं और बहुत ही इजी है। अब हम इसके स्टफिंग में इस ये जो हम कोफ्ते बनाएँगे इसमें हम डालेंगे जीरा, कटी हुई मिर्ची, अदरक, चॉप्ड अनियंस यानी कि कटे हुए प्याज, दो से तीन चम्मच बेसन और जो हम मसाले डालेंगे वो आप अपने स्वाद अनुसार अपने अनुसार डाल सकते हैं। हल्दी, मिर्ची, हल्दी मिर्ची, धनिया, नमक, आमचूर पाउडर, गरम मसाले आप ये खुद के अनुसार डाल सकते हैं। और हम इसके अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब हम सब सबको अच्छे से मिक्स कर लीजिए। मिक्स करने के बाद हम इसके कोफ्ते बनाएंगे, छोटे-छोटे बॉल्स। इसमें मैं एक एडिशन करना चाहूँगी, इसे और सॉफ्ट बनाने के लिए आप इसके अंदर घी या तेल का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। ये देखिए हमारे सारे बॉल्स बन चुके हैं। अब हम इन कोफ्तों को डीप फ्राई करेंगे। अच्छे से इन सबको डीप फ्राई कर लीजिए जब तक ये गोल्डन ब्राउन इनका कलर ना हो जाए। देखिए कितने अच्छे लग रहे हैं ये, वाकई ये खाने में भी बहुत ही टेस्टी लगेगा आपको। तब तक हम इस तरफ अपनी सब्जी की ग्रेवी ट्राई करते हैं। पैन में हमने लिया है मस्टर्ड ऑयल, जीरा, कुछ गरम मसाले, मिर्ची, चॉप्ड अनियन। गोल्डन ब्राउन होने तक हम इसे फ्राई करेंगे। उसके बाद हम अदरक लहसुन का पेस्ट और प्याज का पेस्ट भी डालेंगे और अच्छे से सौटे कर लेंगे। इसके बाद हम डालेंगे इसमें कुछ स्वाद अनुसार मसाले, हल्दी, मिर्ची, धनिया, नमक, और हम इसे फिर से फ्राई कर लेंगे। थोड़ा सा आप बेसन भी डाल सकते हैं।
उसके बाद हम इसमें डालेंगे टमाटो प्योरे। टमाटर को पीस के हमने डाल दिया है, फ्राई होने दिया है। इसके बाद आप एडिशनल मसाले अपने स्वाद अनुसार डाल सकते हैं, जैसे कि मैंने यहाँ डाला है कश्मीरी लाल मिर्च और गरम मसाला। पानी डाल के हम इसे दो से तीन मिनट के लिए बॉईल होने देंगे। फिर हम डालेंगे इसमें कसूरी मेथी। आप इसमें धनिया भी डाल सकते हैं। एक बार उबाल आने के बाद हम इसमें अपने जो कोफ्ते बने थे वो डाल देंगे और पाँच मिनट तक पकाएँगे। देखिए अभी अच्छे से इसमें सोख हो चुका है मसाला और कितना अच्छा दिख रहा है। तो रेडी है हमारा रॉ बनाना कोफ्ता, कच्चे केले के कोफ्ते, जो कि बहुत ही टेस्टी लगते हैं। आप एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अगर आप अभी तक मेरे चैनल पे बने हुए हैं तो प्लीज़ ट्राई कीजिए, कमेंट कीजिए, बताइए ये रेसिपी आपको कैसी लगी। Thank you so much for watching.